लॉट्स, शूद बैक्स पेश करते हैं कम्प्रीट कलेक्शन, सैंडल, शूद, हैंडबैक्स, ट्रावल बैक्स भी, फैंसी डिजाइन, हाई हील, कैस्वल, ओफिस वेर, देलिवेर, लॉट्स, शूद बैक्स, सेल्प मैनुफेक्शर हैं, अफॉर्डबल प्राइस के साथ, आप तू 50% डिसकाउंट, तो आज जी आए लॉट्स, शूद बैक्स, गांदी जी के संबान में, राजभादी मैतान में, गांदी जी हम शर्मिनना है, पेरे काती मिनना है, पेरे काती मिनना है, मुम्रा में आज फिल्म अभिनेत्रे कंगना रनाउत के खिलाफ NCP पार्टी की तमाम महिला कारिकरताओं ने विरोध परदर्शन किया है मुम्रा पुलिस इस्टेशन के पास ये विरोध परदर्शन किया गया इस विरोध परदर्सन के दौरान कंगना रनाउत के पोस्टर पर कालिक लगाया गया आपको बता दे कि पिछले दिनों फिल्म अभिनेत्रे कंगना रनाउत ने आजादी को लेकर एक बयान दिया था कंगना रानाउत ने बयान दिया था कि उस वक्त जो आजादी हमें मिली थी वो भेक में थी असली आजादी तो 2014 में मिली है इस बयान पर कंगना रानाउत के खिलाफ देश भर में गुस्ता देखने को मिल रहा है और F.I.R. दर्ज करने की मांग हो रही है वही मुम्रा में आज N.C.P. पार्टी के महिला कार करता हूँ द्वारा जो विरोध परदर्शन किया गया है ये भी F.I.R. दर्ज करने की मांग कर रही है और N.C.P. की मर्जिया पठान ने क्या कुछ कहा है सुनिये जब के लिए वह काले कर देश के लिए पीडार फाईटर्ज के लिए इस दर्ट में पर जो उनकी जम्हों की जमान तैम देन और रात वून पासीन एक कर कि देश के लिए लड़ते थे कहीं मियाल बिना चपल के चलते थे घूके पेट यह सब करके वो लोगों ने अपनी जान गवाई है आजादी के लिए तो आज जो हम खुले में इंडिया का तिरंगा लहराप आते हैं उस दौरान जो स्ट्रगल हुआ है जो फाइट हुई है इंडिया के आजादी के लिए उ चौदा में मिली है मॉब लिंचिंग के लिए इस्क्रिमिनेशन के लिए रिलिजिस इंटॉलरेंस के लिए और हेट्रेट स्पीचस के लिए यह सारी जो स्टीरियो टॉक्सिक जो कारव चीजे हैं उसके लिए इंडिया को आजादी मिली है बिल्कुल सही गहां उन्होंने और उनको इसकी बचे जो उन गुत बदमा श्री सम्मानित किया गया है उनके यह सब कहने के बावजूद भी एक तरह जो कुछ लोग जो इंडिया के लोगों के फंडमेंटल राइट्स के लिए बात करते हैं अगर तो उनको अटराटराम हैने जेल में बंद कर दिया जाता उनको बिलग तरह की अट्रीन ऐंट्रिए बंद करती है कि इंडिया के लिए ठ्रेट है और एक तरह महिला जो है कभी स्टेट के चीफ मिनेस्टर के बारे में वकुआस करती है कभी थूर्च जी ऊवाराम है यह सोग्षा किया गया है इनको इनको बिल मोगों सम्मानित किया वाले जो तोक्सिक एसी हेड्रेट वाली जो सोच रखने वाले गांदेची यह लोग वह आज भी है और उनको वाय प्लस सिक्यूरिटी दी जारी और वह पुले में बहुत उनको पदमश्री दिया जा रहा है और उनको एज एग्जैंपल सेट किया जारे है कि आप जो है सबसे पहले तो मैं यह हमारी सरकार से कहना चाहूंगी कि ऐसे कंगना रनावत में भारत के लिए क्या योगदान दिया जो आपने इतना बड़ा पुरुसकार उनको दिया है जो पदमाश्री का तो मैं उनसे यह निवेदन करूंगे कि उन्होंने अपने बाइट में कहा है क कि उनको आजादी 14, 2014 में मिली है तो वो अब तक क्या बिना आजादी वाले शहर में रह रही थी कि उनको कोई फैसलिटी निली नहीं है तो मैं सरकार से यह कहूंगी कि ऐसे इंसान के खिनाफ आप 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 दर्ज के लिए उनको एरस्ट करें ताकि यह जो आप करवा ही कर जाप एंगे तो यह हरकत दोबरा और कोई और कोई और ना करें जही। BUT कि इस टॉर में अगर ऐसा कोई करता है तो हम बार भार ऐसे प्रोटेस्ट करेंगे और बार यह सरकार को जताएं कि एसी यह जो वाहियात बातें हैं वो वो मीडिया के सामने ना करें कि यह हमारे गांदी और हमारे समीनात के खिलाफ बात की गई है तो हम हर बार आवाज उठाएंगे और यह रश्टरवादी हर इस चीज में आगे रहे